आदा, आज जब सारी दुनिया के लोग जग्जेश साहब को याद कर रहे हैं, तो मैं जग्जेश साहब के बारे में इतना ही कहना चाहूँगी, के जग्जेश साहब ने घजलों को आम लोगों तक पहुंचाया, और इसके पीछे मुझे दो सबसे बड़े जो रिजन्स हैं, वो मुझे दिखाई देते हैं, सबसे पहली बात तो ये, कि काफे सालों से चला था कि गजलों की बिल्कुल क्लासिकल गायकी में जो गाते थे, उससे हटकर जग्जेश साहब ने बड़ी आसान धूनों में गजलों को कॉंपोस किया, तो इसके वज़े से ये हुआ, कि जो आम पब्लिक थी, जिनको क्लासिकल म्यूजिक इतना समझ में नहीं आता था, वो भी अपने आपको गजलों से डिलेट करने पाई, और क्यूंकि वो धुखने आसान थी, तो लोग भी गुन गुनाने लगे, दूसरी बात ये थी, कि जग्जिस साहब ने जो गजलों का इंतखाब किया, वो जबान भी काफी आसान थी, तो ऐसी जबान की जो कोई भी आम जिसको हिंदी थोड़ी बहुत समझ में आती है, वो लोग भी गजलों समझ जाते, तो ऐसी उन्हों ने जो गजलों का इंतखाब किया, इसकी वज़े से उसका जो उसकी जो रसाई है, वो काफी लोगों तक पहुँची, जगजी सी साब ने ऐसी, क्लास और मास दोनों के लिए काम किया, और क्यूंकि उनकी आवाज, माशाललाव, एक सोज थी, एक दर्थ था उनकी आवाज में, तो वो जब गाते थे, तो सिधा यहां वो लगता था, तो इसकी वज़े से वो क्लास तक भी पहुँच पाए, और जैसे मैंने कहा कि आम लोगों तक पहुँचे, because of the easy tunes, and easy verse, तो इसकी वज़े से वो मास तक भी पहुँचे, और मुझे एक बात जो नजर आती है, वो यह है, कि बहुत बड़ा काम, एक नेक काम करके जगजे साब गए है, और वो यह है, कि आज, उनकी गाई हुई गजलों को, काफी प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल सिंगर्स गाते हैं, और अपना घर चलाते हैं, तो आई थिंक, यह बहुत बड़ा जगजे सामने काम किया है, आज मैं उन्ही की गाई हुई एक नजम, कुछ लाइस आप पर सुनाती हूँ। ये दौलत भिलेरों, ये शहरत भिलेरों, फ्रेची मिलों मुझे से मेरी जवानें, मगर मुचे को लाटा दो, बच्च पन का सावन है, वो आगजे की कश्टी, वो बारिशु का पानी है, वो आगजे की कश्टी, वो बारिशु का पानी है, वो आगजे की कश्टी, वो बारिशु का पानी है, वो आगजे की कश्टी, वो बारिशु का पानी है,